नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYush Rai, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat. अभी हाल ही में सत्रह तारीख को न्यूज़ आ रही है कि गुजरात सरकार ने वहाँ के स्कूल के करिकुलम में ये ऐड कराया है कि bhagavad gita भी पढ़ाई जाएगी आज से स्कूलों में, और कक्षा छः से नौ तक एक बेसिक स्टोरी के फॉर्म में, रिसाइटेशन के फॉर्म में एक ऐसे एक तरीके से ओवरव्यू दिया जाएगा और उसके बाद डीपर नॉलेज दी जाएगी। और मुझे जहाँ तक लग रहा है कि ये भी एक ऑप्शनल सब्जेक्ट ही होगा मोस्टली, पर मैं देख रहा हूँ अलग-अलग जगह से इसमें काफ़ी विरोध आ रहा है।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
अभी हाल ही में सिसोदिया ने तंज कसते हुए कहा कि इनकी हरकतें रावण वाली हैं और ये bhagavad gita पढ़ाने की बात करते हैं। ये लोग इस इन सब चीज़ों के इतने खिलाफ क्यों हैं, मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ। आज तक जब से कॉन्स्टिट्यूशन बना और तब से अब तक इस्लामिक स्टडीज़ के लिए एक अलग से बॉडी है। वो लोग इस्लामिक स्टडीज़ कराने के लिए मदरसे खोल सकते हैं, इसके लिए वो लोग एलिजिबल हैं। कॉन्स्टिट्यूशन में उनको प्रचार प्रसार पढ़ाने सबकी आज़ादी है। हम तो ये नहीं कह रहे कि हमें पूरा पूरा रिलीजियस बॉडी खोलनी है, हम बस कह रहे हैं कि एक ऑप्शनल सब्जेक्ट दे देना है ताकि बच्चों का कैरेक्टर डेवलपमेंट का काम हो जाए। हम उन्हें पढ़ा लिखा रोबोट बना के नहीं निकालना चाहते, हम उन्हें बड़ी बड़ी कंपनियों में काम करने वाला गधा मजदूरी करने लायक नहीं बनाना चाहते। हम चाहते हैं वहाँ से कोई व्यक्ति निकले तो ग्लोबल लेवल पे अगर जाए तो उसका एक अपना कैरेक्टर हो जो देश हित में, राष्ट्र हित में या विश्व हित में काम आए। और ये स्टेप हर जगह होना चाहिए। पूरे भारतवर्ष में हर स्कूल में ये किसी ना किसी हद तक कंपलसरी भी कर देना चाहिए कि बच्चों को कुछ कुछ चीज़ें तो समझनी चाहिए bhagavad gita की। फिर कई जगह से ये कहा जा रहा है कि रिलीजियस चीज़ को फोर्स क्यों किया जा रहा है एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में। अब इन लोगों को ये रिलीजियस एंगल याद आने लग गया जब bhagavad gita की बात हो गई। bhagavad gita में कुछ रिलीजियस नहीं है, ये मैं आगे चल के बताऊँगा। लेकिन जब हिजाब की बात चल रही थी तो उन्हें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन चाहिए था, उन्हें एजुकेशन के राइट देने की बात हो रही थी। यहाँ तक ये भी बात होगी कि हिजाब पे बैन लगाने का मतलब है कि मुस्लिम महिलाओं को, मुस्लिम लड़कियों को एजुकेशन से वंचित रखना, उन्हें एजुकेशन से दूर रखना। मतलब हिजाब इज़ इक्वल टू एजुकेशन. अगर वो हिजाब पहन के आएंगी तभी पढ़ पाएंगी, वरना नहीं पढ़ पाएंगी। ये उनका तर्क था। मतलब बड़ी से बड़ी एक्ट्रेसेस, मॉडल, लड़कियाँ, महिलाएं बहुत हैं, हिजाब नहीं पहनती हैं, पहनना पसंद भी नहीं करते हैं, लेकिन जस्ट because एक पॉलिटिकल नैरेटिव चल रहा है तो कुछ लोगों को हिजाब की बहुत चिंता हो रही है। कोर्ट ने कह दिया कि हिजाब कुरान का या इस्लाम का एक एसेंशियल हिस्सा नहीं है, ऑप्शनल है, मन है पहनो, मन है नहीं पहनो। लेकिन फिर भी ये हर जगह एसेंशियल पोर्ट्रे कर रहे हैं। जाहिर सी बात है politics नज़र आ रही है। राना अयूब जैसे लोग जो हिजाब के फेवर में लड़ रहे हैं, वो खुद हिजाब में बहुत ना के बराबर देखते हैं जब तक उन्हें अपॉर्चुनिटी नहीं साधनी होती है। ओवैसी जैसे और कई मुस्लिम क्लरिक और जिसमें मुस्लिम लीडरशिप है, वो खुद मुस्लिम महिलाओं को दबा के रखते हैं, मस्जिदों में जाने नहीं देते, बाहर खुले में जाने नहीं देते, मतलब इतना ऑप्रेस करके रखते हैं। और वो ये बात करते हैं कि उनकी फ्रीडम छीनी जा रही है, उनका लिबर्टी छीना जा रहा है, उनका एक्सप्रेशन छीना जा रहा है।
तो ये बात वो लोग तो ना ही करें। अब आ जाते हैं कि रिलीजियस चीज़ों पे। भगवत गीता जो दुनिया में पूरी प्रेज की जा रही है, उससे टीचिंग्स ली जा रही हैं, वो टीचिंग्स है। भगवत गीता में कहीं ये नहीं कहा गया है, जिसको चेक करना कर सकता है, सिर्फ एक ही भगवान को मानो, ये पढ़ते ही आप हिंदू हो जाओगे, ये पढ़ते ही आपको आ, बाकी धर्मों से, बाकी रिलीजन्स से, धर्म नहीं, धर्म तो सिर्फ एक है, बाकी रिलीजन मजहबों से नफ़रत करनी चाहिए। ये पढ़ते ही आपको ये नहीं सिखाया जा रहा है कि आपको मुसलमानों के गले काटने चाहिए। ये पढ़ते ही आपको ये नहीं सिखाया जा रहा है कि बाकी लोगों को हे दृष्टि से देखो, उन्हें लोअर कैटेगरी में डाल दो, उन्हें बिल्कुल निचले दर्जे का कीड़ा समझ लो। इसमें ये नहीं सिखाया जा रहा कि महिलाओं के लिए तो सिर्फ जहन्नुम, नर्क ही एक प्लेस है, ये हेवन में नहीं आ सकती। ये इसमें यह नहीं कहा जा रहा है कि जिहाद करो, इसमें यह नहीं कहा जा रहा है कि नॉन हिंदू को मारो, इसमें यह नहीं कहा जा रहा है कि नॉन हिंदू से शादी मत करो जब तक वो कन्वर्ट ना हो जाए, इसमें यह नहीं कहा जा रहा है कि हर चार पैरों पर चलने वाले को खा जाओ, इसमें गाय खाने को नहीं कहा जा रहा है। मतलब इसमें आपका कैरेक्टर डेवलपमेंट हो रहा है जिससे आप ग्लोबल लेवल पे कहीं एग्जिस्ट कर सकते हैं और सक्सेस की ऊंचाइयों को छू सकते हैं और मानसिक तौर पे एक शांति हासिल कर सकते हैं, समझ हासिल कर सकते हैं। और इसको रिलीजियस चीज़ों से जोड़ा जा रहा है। और कुछ समझदार लोगों को मैं बता दूं कि जिनको लगता है कि भगवत गीता के इंट्रोडक्शन से अचानक से कुछ ऐसा हो जाएगा कि रिलीजियस हिंदू मुस्लिम वगैरह वगैरह, सनातन हिंदू धर्म की कोई एक पर्टिकुलर किताब नहीं है। इस कल्चर को, इस धर्म को, इस सिविलाइजेशन को कोई एक बुक से नहीं समझ सकता, ठीक है। तो कोई ये ना कहे कि इस एक बुक के इंट्रोडक्शन से एक रिलीजन को प्रमोट किया जा रहा है। फिर तो मेरा वही एक रिक्वेस्ट है कि धीरे धीरे वेदों को भी इंट्रोड्यूस कराया जाए, जितने भी शास्त्र हैं उनको इंट्रोड्यूस कराया जाए। नालंदा में जो भी चीज़ें हमारी बर्न हो गई थी, रिसर्च करके जिस हद तक हम क्लेम कर सकते हैं एजुकेशन सिस्टम को अपने पुराने वाले, उसको इंट्रोड्यूस कराया जाए। फिर तो इनकी जो भी मिर्ची लगने लगे। और अगर रही बात प्रॉब्लम है आपको भगवत गीता पढ़ने से, तो आपके पास मदरसे बहुत समय से ऑप्शन है। हमने तो नहीं कहा भगवत गीता पढ़ाने के लिए या हिंदू धर्म की शिक्षा के लिए एक अलग से बॉडी खोली जा रही है। तो आपको इतनी मिर्ची क्यों लग रही है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। और सबसे बड़े सवाल के साथ मैं आपको छोड़ के जाना चाहता हूँ कि आज के डेट में क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल्स हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। इस्लाम पढ़ाने के लिए, इस्लामिक स्टडीज़ के लिए मदरसे हैं, कोई दिक्कत नहीं। हमारे गुरुकुल थे जिनको डेलिबरेटली तोड़ा गया, ख़त्म किया गया इस नए एजुकेशन सिस्टम के अंडर में आके, किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन अगर सडनली भारत को एक अच्छे लेवल पे पहुंचाने के लिए, केपेबल ह्यूमन फोर्स देने के लिए एक अटेम्प्ट किया जा रहा है कि भगवत गीता इंट्रोड्यूस कराई जाए ताकि एक अच्छा कैरेक्टर डेवलपमेंट हो, एक अच्छे लोग पैदा हों जो भारत को हर स्तर पे ऊंचाई पे ले जा सकें, ना कि एक फैक्ट्री से निकले हुए प्रोडक्ट बन के निकले। तो अचानक से इन लोगों को प्रॉब्लम हो रही कि अरे देखो ये तो फासिस्ट, रेसिस्ट, कम्युनल एजेंडा है मुसलमानों के खिलाफ। मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा, इसका मुझे जवाब चाहिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।